नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। दिल्ली हरियाणा बॉर्डर के साथ ही दिल्ली उत्तर प्रदेश के बॉर्डर पर भी किसानों का प्रदर्शन लगातार जारी है। जारी प्रदर्शन के बीच किसानों और पुलिस में लगातार तनातनी बनी हुई है। किसानों ने यहां लगाई गई बैरिकेडिंग पर ट्रैक्टर चढ़ा दिए। इसके साथ ही किसानों ने कल सरकार के साथ हुई वार्ता को फेल बताया। जारी इस हंगामे के बीच पुलिस ने गाजियाबाद से दिल्ली जाने वाले इस रास्ते को बंद कर दिया है।
कृषि कानूनों को लेकर किसानों का प्रदर्शन लगातार छह दिनों से जारी है। बड़ी संख्या में किसान यहाँ पर मौजूद हैं। ये बॉर्डर है उत्तर प्रदेश और दिल्ली का। कल देर रात यहाँ पर किसानों और पुलिस के बीच झड़प की भी खबरें आई थीं। इसके बाद किसानों ने ये बैरिकेडिंग में दिखाना चाहूँगा, बैरिकेडिंग पर ट्रक भी चढ़ा दिया था। हालांकि यहाँ पर धारा 144 भी लागू है, जैसा कि वो बोर्ड लगा हुआ है उस पर लिखा हुआ है, लेकिन इसके बावजूद बड़ी तादाद में यहाँ पर किसान मौजूद है। यहाँ पर कुछ किसान हैं जिनसे मैं बातचीत करने की कोशिश करूंगा। यहाँ पर मेरे साथ कुछ किसान हैं। जी सर, ये बताइए, बीते छः दिनों से आपका प्रदर्शन लगातार जारी है, कल वार्ता हुई, उसके बाद आगे का क्या एक्शन प्लान रहेगा आपका?
कल फिर वार्ता है और प्लान तो ये है कि भाई जब तक समस्या का समाधान नहीं होता हम दिल्ली नहीं छोड़ेंगे। पशु भी यहीं आवेंगे, बच्चे भी यहीं आवेंगे और मामला एर पैर करके जाएंगे, चाहे छः महीने लग जाए चाहे छः साल लग जाए।
सरकार सीधे और सरल तरीके से कह रही है कि अगर आप बुराड़ी पहुंच जाते हैं, वहां पर पहुंचिए, वहां शांति से बैठिए, सरकार आपसे शांति से ही बात करेगी और इसका हल निकालने की कोशिश की जाएगी। उसमें क्या परेशानी है, आप बुराड़ी क्यों नहीं जा रहे और हर जगह के बॉर्डर्स पर आप लोग क्यों बैठे हुए हैं?
नहीं, हम बुराड़ी क्यों जाएँ भैया? तो जंतर मंतर बुलाओ, जहाँ जगह निश्चित है, रामलीला मैदान जगह निश्चित है, वहाँ बुलाओ, वोट के बुला लो। बुराड़ी हमें क्यों भेजना चाह रहे हैं? हम क्यों जाए बुराड़ी? हमें क्या जरूरत पड़ रही है? इनका दिमाग में तो यह है कि वहाँ अपना जो है बिठाया करे तो अपना आराम से सरकार चलाओ। अब ऐसा नहीं होगा। किसान जहाँ सड़कों बैठा भैया तो जंतर मंतर पर जाएंगे, रामलीला मैदान जाएंगे, और नहीं हम तो यही बैठे अपना जो है कि हम यहीं तो सारा काम चलेगा।
देखिए, सड़क से लेकर सोशल मीडिया की अगर बात करें तो सोशल मीडिया पे तमाम इस तरह की बातें उठ रही हैं कि ये एक शाहीन बाग की तरह आंदोलन बनाया जा रहा है। ऐसा है क्या सर?
ऐसा कुछ नहीं है। सरकार किसानों ने बदनाम करने के लिए जो है कि नाम एक प्रोपगंडा चला रही और किसान उस प्रोपगंडे में आवेगा नहीं है। कितना भी बदनाम कर लो, किसान बदनाम होने वाला नहीं है। किसान तो इस देश का पेट भर रहा, किसान और जवान इस देश की जो है सेवा कर रहे। ये तो सरकार सरकार ने बदनाम करने के लिए ये इनके आदमी ने छोड़ा के सोशल मीडिया पे और बदनाम करने के लिए चाल चल रहे, लेकिन उससे हमारे पर तो कोई फर्क नहीं पड़ता किसानों को। तो
एक चीज़ पर अगर आप स्पष्टीकरण दे सके मुझे, एक वीडियो है काफ़ी वायरल हो रहा है जहां पर पाकिस्तान जिंदाबाद के भी नारे लगते हुए सुनाई दे रहे हैं, वो क्या वीडियो डॉक्टर्ड है या क्या है सर?
ऐसा है, हो सका है जो है सरकार ने कोई अपना चिल्ला भेज दिया अपनी पार्टी का, ये बात जो है एक बार नारा लगा दिए। किसान तो कोई पाकिस्तान का नारा लगाता नहीं, ये तो देशभक्त है।
ये तो है देशभक्त है, इन्हें तो पाकिस्तान से कोई मतलब नहीं है, उसका नारा लगाओगे। ये सरकार की सब चाल है, इनकी चाल है कि किसान ना बदनाम कर दो कि तो पाकिस्तान के नारे लगा रहे, खालिस्तान के नारे लगा रहे, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ सब देशभक्त हैं, किसान है। भाई देश की आज़ादी भी तो किसानों ने करवाई थी, मोदी योगी ने थोड़े कराई थी। ये जो पूंजीपतियों की पार्टी है, ये जनसंघ जो था, इसके नवासी में दो सांसद बने थे, तो ये तो पूंजीपतियों की पार्टी है। इसे किसान से ना कोई पहले वास्ता था ना था, ये तो केवल हिंदू मुस्लिम करके इस देश पर राज कर रहे और नहीं जो है इनका किसानों से कोई मतलब ही नहीं था। ये तो जनसंघ था, वही व्यापारियों की पार्टी है, अडानी अंबानी उनसे सब सौंप देंगे और किसान ने चाह रहे गुलाम बनाना। और किसान जो है अब जो है तो भाई कमर कस ली, अब तो ऐर पैर मामला होगा भाई, मरना तो घर बैठ के भी है, मरना यहाँ भी है।
इस पूरे प्रदर्शन की जो मुख्य रे, रेखांकित करूं तो इसमें एमएसपी की बात हो रही है। सरकार सीधे तौर पर कह रही है कि एमएसपी से कोई छेड़छाड़ नहीं की गई, एमएसपी जारी रहेगी, फिर क्या समस्या आ रही है?
<clears throat> चलो सरकार कह रही से छेड़छाड़ नहीं करी गई, तो सरकार ने जब रेट तय कर दिया एमएसपी, उससे नीचे क्यों खरीद रहे? हरियाणा में जिस धान का दो हजार रुपये रेट था प्रति क्विंटल, वो आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल क्यों बिका? सरकार अपनी बात तो झूठ बोल रही। एक जगह दिखाओ ना एमएसपी पे। केंद्र सरकार ने गन्ने का रेट एमएसपी मूल्य तय कराया दो सौ पिचासी रुपये क्विंटल, और गन्ना किसान का खरीदा जा रहा दो सौ रुपये क्विंटल, पिछहत्तर रुपये क्विंटल कौन कम दे, क्यों कौन देगा? या उसके खिलाफ कार्रवाई करो। इसे कानून ना ऐसा ही बनाओ जैसे मोदी जी डिजिटल इंडिया बनाना चाह रहे। किसान का, किसान को भी तो बनाओ ना डिजिटल इंडिया। किसान इधर गन्ना डाल रहा है उधर उसका पैसा मिला है, उधर धान डाल रहा है उधर उसका पैसा मिला है खाते में तुरंत। क्यों नहीं बना रहा डिजिटल इंडिया? किसान का पागल बना रहा। अब किसान सोच गया, समझ गया, किसान अनाड़ी नहीं है, शांति प्रिय बैठा, चाहे तो किसान सारे रास्ते बंद कर देगा दिल्ली के, लेकिन किसान ऐसी जगह बैठा जहां तक यातायात भी चलता रहा।
अच्छा, आपको ऐसा नहीं लग रहा कि दिल्ली के तमाम बॉर्डर्स पर आप लोग मौजूद हैं तो बॉर्डर्स को चोक कर दिया गया है जिससे दिल्ली वासियों को भी समस्या आ रही है, तो क्यों नहीं आप बुराड़ी पहुंच जाते या एक बताए हुए स्थान पर पहुंच जाते हैं ताकि लोगों को भी, आम लोगों को भी समस्या ना हो?
आम लोगों तो समस्या हो ही नहीं रही, थोड़ा ऐसा तो है।
नहीं देखिए सर, ये जो बॉर्डर, ये देखिए आपकी वजह से ये जो है बंद करा, करा गया है, तो इसकी वजह से काफ़ी ट्रैफिक जो है यहाँ से नहीं निकल पा रहा है। तो इस तरह की समस्या दिल्ली में कई जगहों पर देखने को मिल रही है, दिल्ली के तमाम बॉर्डर्स पर। टीकरी बॉर्डर की बात करूँ, सिंधी बॉर्डर की बात करूँ, तमाम जगहों पर सर इस तरह की समस्या है।
या सरकार ही तो करवा रही है काम, सरकार इस किसान ने बदनाम करना चाह रही। अगर सरकार किसान प्रतिनिधि मंडल मान के पूरे देश का किसान एक कानून नहीं मान रहा, वैसे किसी को फांसी लगाए तो उसकी आखिरी इच्छा पूछी जा, आपकी आखिरी इच्छा क्या है? इस किसान की इच्छा क्यों नहीं पूछी जा रही? इस किसान की इच्छा यह है, अपना एमएसपी जो कानून बनाया, एक ही तो लाइन है, एमएसपी जो कानून बनाया उसे लागू करे, जो उसका नीचे खरीद करेगा वो जेल जाएगा।
कैसे लागू करेगी सरकार? तो कह रही है कि एमएसपी है।
झूठी बात है, एमएसपी कहाँ है बताया तो रहे, देखो तो मंडियों में क्या हाल हो रहा।
दस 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 दिन किसान का नंबर नहीं आया, धान नहीं खरीदा गया उसका।
अच्छा, जब तक सरकार से आपकी बातचीत नहीं हो पाती है या फिर वार्ता सफल नहीं होती तब तक किसान ऐसे ही डटे रहेंगे।
किसान ऐसे ही, क्यों किसान घर से आया गया अब जा, आज पशु ले आया, पशु दूध यहीं निकलेगा, बच्चे जो घर के सब सदस्य हैं लोग लगा के घर में जब कुछ है ही नहीं, सरकार यहीं पड़ेगा। सरकार देखना है रहा दिल्ली, हमारी सरकार सात साल से क्या कर रही? हमारी दिल्ली है या इनकी नहीं है दिल्ली, या किसानों की दिल्ली है? किसानों के खेत में को रास्ता होगा है दिल्ली की गद्दी का, जब कुछ खेत में ही नहीं रहने का तो क्या करेगा किसान? सरकार की गलत नीतियों के कारण किसान आत्महत्या करे।
जी बिल्कुल, तो ये थे हमारे साथ तमाम किसान थे जो बता रहे थे कि जब तक सरकार एमएसपी को सीधी तरीके से लागू नहीं करती और इन्हें भरोसे में नहीं लेती तब तक किसान इसी तरह बॉर्डर पर मौजूद रहेंगे, डटे रहेंगे। गाजीपुर से कैमरामैन सरताज के साथ मैं Kavin Chauhan, news world India.